उनतीस दो दो हज़ार चौबीस तक, यानी कि उन्नीस तारीख तक आपको फॉर्म भर लेना है, ठीक है, फॉर्म भर लेना है। अगर इसकी बात करें पोस्ट का तो ये है assistant loco pilot A L P. C P C की बात करें तो ये सेवन्थ पे लेवल पे होता है और ये लेवल टू में आता है। लोको असिस्टेंट पायलट जो होता है ये लेवल टू में आता है। इसका बेसिक की बात करें बेसिक पे का तो उन्नीस हज़ार नौ सौ है। अगर इसके स्टैंडर्ड मेडिकल स्टैंडर्ड की बात किया जाए तो railway में सबसे टफ जो होता है मेडिकल स्टैंडर्ड वो असिस्टेंट लोको पायलट का ही होता है, ए वन, ठीक है, इससे कम इसमें नहीं चलेगा, ठीक है। अगर एज लिमिट की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो तीस से अठारह से तीस वर्ष तक की उम्र चाहिए, ठीक है। अठारह वर्ष एक सात दो हज़ार चौबीस तक आपका उम्र अठारह वर्ष हो जाना चाहिए। अगर एक सात दो हज़ार चौबीस तक आपकी उम्र अठारह साल नहीं है तो आप ये फॉर्म नहीं भर सकते हैं। अगर टोटल पोस्ट की बात किया जाए तो ये पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पोस्ट है, जो कि ये टोटल इक्कीस जोन द्वारा भर्ती लिया जाएगा उसमें, जो कि बहुत ही कम पोस्ट माना जाएगा, ठीक है। अगर आगे की बात करें, ठीक है, मेडिकल हो गया, शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा सी बी टी वन टू, ठीक है। और देखते हैं क्या है इन इसके बारे में, देखते हैं इसके मेडिकल। मेडिकल जैसा कि बताया था कि ए वन लिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद सारे फिजिकली फिट ऑल रिपोर्ट्स, यानी कि सारे जो है रिपोर्ट्स फिट होना चाहिए। अगर किसी के आँख छः बाई छः नहीं है तो वो railway ALP भूल जाए, ठीक है। अगर सिक्स बाय फाइव है या सेवन है, ऐसा नहीं, सिक्स बाय सिक्स होना चाहिए दोनों आँख, ठीक है। और फॉगिंग टेस्ट भी होगा, must not accepted to D, यानी कि आपके आँख में जीरो पॉइंट फाइव का भी अगर चश्मा लगा हुआ है तो आपको एल पी का पोस्ट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। नियर विजन भी zero point six without glass and, ठीक है, कि अगर आप अगर चश्मा लगता है तो आप ये पोस्ट भूल जाइए। Must pass test for the colour vision, colour vision भी है तो आप एल पी भूल जाइए। बाय बाइकुलर विजन है तो भूल जाइए, फील्ड ऑफ विजन है तो भूल जाइए, नाइट विजन है तो भूल जाइए। किसी भी प्रकार के आँख से संबंधित बीमारी है तो आप ये पोस्ट भूल जाइए, आप एलपी के लिए नहीं बने हैं, ठीक है। कौन भर सकता है? वह इंडिया का नागरिक हो, ठीक है।
अगर बात करें एज की, ठीक है, एज लिमिट तो एक सात एक सात दो हज़ार चौबीस तक अट्ठारह से तीस वर्ष होना चाहिए। अगर कोई कैंडिडेट एससी या एसटी का है तो उसे पाँच वर्ष का छूट दिया जाएगा, यानी कि जनरल के लिए तीस वर्ष प्लस एससी के लिए पाँच वर्ष, तो यानी कि बराबर जो पैंतीस वर्ष के भी हैं एससी एसटी कैंडिडेट वो फॉर्म भर सकते हैं। उसी तरह ओबीसी के लिए है, ओबीसी के एज में यानी कि तीन साल डिस्काउंट दिया जाएगा। जैसे तीस साल था, तीस अब प्लस तीन साल छूट मिलेगा टोटल, यानी कि तैंतीस साल तक के कैंडिडेट जो हैं ओबीसी के वो फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। एक्स सर्विसमैन के लिए छः वर्ष है, ओबीसी होना चाहिए। अगर यूआर का यानी एक्स सर्विसमैन है तो तीन साल तक उसके एज में छूट दिया जाएगा। एससी एसटी है तो उसे आठ वर्ष का छूट दिया गया है, ठीक है। ये सब कुछ उतना ज़रूरी नहीं है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा समझेंगे। कहता है कि अपर लिमिट एज, जिसका जन्म जो जनरल कैटेगरी से है उसका जन्म, ठीक है, उसका जन्म दो सात दो सात दो हज़ार चौरा उन्नीस सौ चौरानवे से पहले का जन्म हो, ठीक है, यानी कि उससे पहले का जन्म है तो वो नहीं भर सकता है। मान लेते हैं किसी का जन्म है एक सात दो उन्नीस सौ चौरानवे, तो ये फॉर्म नहीं भर सकता है, ठीक है, ये फॉर्म नहीं भर सकता है। दो के बाद होना चाहिए, तीन हो गया तो ये भर सकता है। ओबीसी में वही है दो सात इक्यानवे और एससी एसटी के लिए दो सात एट्टी नाइन, ठीक है। तो ये सब कैंडिडेट होना चाहिए। और जिस कैंडिडेट का एज मिन लिमिट यानी कि लोअर लिमिट जो है एक सात दो हज़ार सोलह यानी छः के बाद अगर किसी का जन्म दो सात को हुआ है दो हज़ार छः में तो वो फॉर्म नहीं भर पाएगा। एक सात दो हज़ार छः से पहले का जन्म हो, ये यानी कि मिनिमम एज के बारे में हम बता रहे हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। हाँ, अब बात कर ले रुपया की, रुपया कितना लगेगा। अगर वो general E W S O B C हैं तो पाँच सौ रुपया लगेगा। पाँच सौ रुपये जो है फॉर्म भरते समय लिया जाएगा। और पहले एग्ज़ाम में जैसे ही आप सी बी टी वन में बैठते हैं, C B T, C B T one में बैठते हैं, आपके अकाउंट में चार सौ रुपया सरकार रिफंड कर देगी, ठीक है। पिछले बार भी किया गया था और इस बार भी किया गया था, किया जाएगा, ठीक है। अगला यानी कि S C S T, ex serviceman, female, जितने भी ये सब कैंडिडेट हैं इसके लिए दो सौ पचास रुपया है, ठीक है। इसे जीरो रुपये में फॉर्म भराया जाता है। जैसे आप सी बी टी वन एग्ज़ाम में बैठेंगे आपके अकाउंट में टू फिफ्टी रुपये भेज दिया जाएगा, ठीक है।
अब देखेंगे, अब देखेंगे कि, कि क्या-क्या इसका प्रोसेस होगा। तो ये जो रिक्वायरमेंट प्रोसेस होगा ये पांच फेज में होगा। पहला होगा C B T one exam, second होगा सी बी टी टू एग्ज़ाम, ठीक है, थर्ड होगा कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी जिसे साइको कहते हैं, चौथा होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और पांचवा होगा मेडिकल। मेडिकल के बाद आपका फाइनल लिस्ट में अगर रोल नंबर आ गया तो आपका नौकरी पक्की है, ठीक है। बात करेंगे C B T one first stage के, ठीक है। इसमें कहता है will be scanning exam shortlisting eligible candidate for C B T two based on their normalised marks at a merit, ठीक है। तो हो सकता है इसमें नंबर अगर एक से ज़्यादा शिफ्टिंग में एग्जाम होता है तो नॉर्मलाइज भी किया जाएगा, ठीक है। अगर जो सी बी टी वन में पास करता है, सी बी टी वन में देखेंगे उसका सिलेबस क्या है, ठीक है। सी बी टी वन का सिलेबस देखेंगे, सिक्सटी मिनट का होगा एग्ज़ाम, सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स रहेगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग रहेगा वन थर्ड, ठीक है। अगर आप तीन गलती करते हैं तो एक नंबर आपका काट लिया जाएगा, ठीक है। Normalised will be done for C B T one held is multiple shift, अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में एग्जाम हुआ तो नॉर्मलाइजेशन जरूर होगा। Minimum pass percentage for, minimum pass percentage for eligibility, अगर आप जनरल या ई डब्ल्यू एस से हैं तो कम से कम सेवेंटी फाइव का फोर्टी परसेंट लाना ही होगा। अगर इससे कम लाते हैं तो आप फेल माने जाएंगे। अगर आप ओ बी सी कैंडिडेट हैं, ओ बी सी कैंडिडेट हैं तो thirty percent, S C S T है तो एस सी है तो थर्टी परसेंट। अगर आप एस टी हैं, अगर आप एस टी हैं तो आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स लाना ही होगा, ठीक है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स लाना ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि सिलेबस क्या है। मैथ का सिलेबस है नंबर सिस्टम, बदमाश, decimal fraction, L C M, S C F, ratio and proportional, percentage, mensuration, time and work, distance, simple and compound interest, profit and loss, algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics, square root, age calculation, calendar, clock, pipe and टैंकी, ठीक है। ये देखें तो एबिलिटी टेस्ट यानी कि रीजनिंग का क्वेश्चन होगा, ठीक है। जनरल साइंस हो जाएगा, under this shall be cover physics, chemistry and life science, यानी कि व्यक्तिगत साइंस में जो होता है ये सारे के सारे क्वेश्चन किस लेवल के होंगे, टेंथ लेवल के होंगे, ठीक है। जर्नल अफेयर्स में current affairs हो जाएगा, साइंस होगा, technology, sports, cultural, personalities, economics and politics and other subject for important of important, ठीक है। तो ये सब एग्ज़ाम सी बी टी वन में पूछा जाएगा, ठीक है। सी बी टी टू की बात करें, सी बी टी टू, तो सी बी टी टू में वही बच्चे एग्ज़ाम में बैठेंगे जो सी बी टी वन पास करेंगे, ठीक है। आरआरबी का जो, जो रिजल्ट जारी करेंगे उसमें जो बच्चा पास करेंगे वो सी बी टी में टू में बैठेंगे, ठीक है। इसमें जो है सी बी जितना सीट है उसका फिफ्टीन, जितना सीट है उसके पंद्रह गुना बच्चा का सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन होगा, ठीक है। पंद्रह गुना बच्चा का सिलेक्शन होगा, पंद्रह गुना बच्चा का सिलेक्शन होगा सी बी टी टू के लिए, ठीक है। सी बी टी टू के लिए पंद्रह गुना बच्चा का सिलेक्शन होगा, ठीक है। अब सी बी टी टू में होगा क्या, इसमें सी बी टी टू में एग्ज़ाम दो पार्ट में लिया जाएगा, ठीक है, पार्ट ए और part B, part A part B दोनों एग्ज़ाम सेम डेट में ही होगा। दोनों एग्ज़ाम कब होगा, सेम डेट में ही होगा। पार्ट ए पार्ट बी दोनों एग्ज़ाम सेम डेट में होगा। पहला एग्ज़ाम होगा, इसमें नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा, एक सौ क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और पार्ट बी में सिक्सटी मिनट का समय दिया जाएगा, इसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स यानी कि सेवेंटी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन होगा। सी बी टी यानी कि पार्ट बी में आपको पास करना है, इसका नंबर आपके मेरिट लिस्ट में नहीं जुटेगा, इससे पास करना है, ठीक है। सेवेंटी फाइव मार्क्स का जो एग्ज़ाम होगा इसको पास करना होगा। पास करने के लिए आपको थर्टी फाइव परसेंट लाना ही होगा किसी भी कीमत में। अगर आप थर्टी फाइव परसेंट नहीं लाते हैं तो आप फेल कर जाते हैं। आपका जो मेरिट बनेगा वो पार्ट ए में बनेगा, यानी कि हंड्रेड मार्क्स में आपका जो क्वेश्चन एग्ज़ाम यानी कि जितना नंबर लाते हैं ये आपका मेरिट लिस्ट बनाएगा। पार्ट बी सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। तो ये दोनों एग्ज़ाम एक ही दिन में होगा, एक ही दिन में होगा। और जैसे ही पार्ट ए एग्ज़ाम ख़त्म होगा पार्ट बी स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि टोटल उस दिन आपका टू पॉइंट थ्री जीरो यानी कि एक सौ पचास मिनट का एग्ज़ाम होगा एक हिस्सा में, ठीक है। फिर वही है, पार्ट ए में पास करने के लिए जनरल हो या ई बी डब्ल्यू एस है फोर्टी परसेंट, ओ बी सी है थर्टी, एस सी है थर्टी और एस टी है ट्वेंटी फाइव परसेंट लाना होगा। पार्ट ए और पार्ट यहीं लिखा हुआ है, ठीक है। पार्ट ए और पार्ट बी का सिलेबस वही है जो आगे आपने देखा, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे सारा के सारा पोस्ट वही है, ठीक है। उसके पार्ट बी में, पार्ट बी में क्या होगा, कहाँ से क्वेश्चन आएगा, जिस चीज़ से आप किए हुए हैं आईटीआई, जैसे फीटर से किए हैं तो जो फीटर से आप किए होंगे तो फीटर से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, जो आपका ट्रेड होगा उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है।
कौन-कौन कैंडिडेट भर सकते हैं, देखिए अब फिटर में ये नहीं कि जो यानी कि 108 ट्रेड है आईटीआई में, तो नहीं, जितना जो जो कर सकता है यहाँ पे नाम दिया है। Fitter, machinist, motor vehicles, tractor mechanics, machines, diesel turner machinist, ठीक है, ये जितने भी नाम दिया गया है यहाँ से जो जो कैंडिडेट का ट्रेड है वो फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद साइको हो जाएगा। साइको यानी कि पास करना मस्ट बी नेसेसरी, अगर आप साइको फेल कर जाते हैं तो काम खत्म। सी बी टी वन पास किए तो सी बी टी टू होगा, सी बी टी टू पास किए तो साइको होगा, ठीक है। साइको के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद मेडिकल होगा। मेडिकल होने के बाद अगर आप पास कर गए सारा चीज़ तो फिर आपका जॉब पक्की। ये 21 जोन का साइट दिया हुआ है, कहाँ कहाँ से रिक्रूटमेंट होगा। अब देख लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए मिनिमम, ठीक है। मिनिमम के बात करें तो मैट्रिक होना चाहिए, C L C, S S L C होना चाहिए, प्लस आई टी आई। इसका मतलब क्या है, अगर आप टेंथ किए हैं, ओनली टेंथ किए हैं तो प्लस में I T I, I T I होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। आईटीआई अब किससे होगा, ये नहीं कि सिर्फ आईटीआई कर लिए, ऐसा नहीं। आईटीआई के साथ क्या-क्या सब्जेक्ट चाहिए, ये एनसीबीटी या एससीवीटी कोई भी चलेगा, एनसीबीटी या एससीवीटी कुछ भी चलेगा। इसमें कौन-कौन ट्रेड कर सकते हैं, फी-, फीटर हो गया, फीटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, इंस्ट्रूमेंट हो गया, मैकेनिकल हो गया, वायर राइट हो गया, मशीन्स हो गया, ठीक है, इस रेडियो हो गया, टीवी हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, वायरमैन हो गया, tractor machines, architecture, coiling, welder machines, जितने भी यहाँ पे दिए हुए हैं ये कर सकते हैं। ये जो आपका आईटीआई से अगर ये सब ट्रेड हैं, ये सारे के सारे ट्रेड हैं, तो आप आराम से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास आईटीआई नहीं है तो फिर क्या चाहिए, मैट्रिकुलेशन चाहिए, एसएससीएल चाहिए, plus course completed act apprentice in the trade of maintenance above, यानी कि या तो आप ये इस, ये इस, इस पोस्ट के लिए या तो आप ये किए हुए हैं, क्या कहते हैं, अप्रेंटिस किए हुए हैं, तो आप फिर ये, ये सारे जितने पोस्ट हैं इसमें आप अगर अप्रेंटिस किए हैं तो आप भर सकते हैं। या और में क्या कर रहा है, matriculation S L C plus third year diploma in mechanical, electrical, electronics and automobiles engineering, या आप इस क्षेत्र में, या आप इस क्षेत्र में डिप्लोमा किए हैं तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है।
अगर आपके पास ये सब के सिवा नॉर्मल ग्रेजुएशन किए हुए हैं, जैसे बीटेक किए हुए हैं या बीई के किए हुए हैं, तो आप भर सकते हैं। अन्यथा आप अगर नॉर्मल ग्रेजुएशन किए हैं तो आप नहीं भर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि विभिन्न जोन के द्वारा कितने कितने सीट दिया गया है। जैसे देखते हैं अहमदाबाद जोन के लिए, ठीक है, डब्ल्यू आर जोन के लिए, यू आर के लिए है पंचानवे, ठीक है, एस सी के लिए सैंतीस, एस टी के लिए सत्रह, ओ बी सी पैंसठ, ठीक है, ई डब्ल्यू एस के लिए चौबीस, टोटल दो सौ अड़तीस पोस्ट है। अजमेर में दो सौ अट्ठाईस, बेंगलोर में चार सौ सैंतीस। तो इस तरह सारे जोन का दिया हुआ है पोस्ट, ठीक है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।